behay guyz कैसे हैं आप उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे so guys आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है how to hard reset so guys आज की इस वीडियो में आपको बदाने वाले हूं आप अपने इस phone को कैसे hard reset कर सकते हैं कैसे full reset करना है so guys वीडियो को end देखना वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहा है तो प्लीज से चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस कर देना है जिससे कि आपको हर आने वाली वीडियो को नोटिफिकिशन मिलती रहे तो चली दोस्तों बेन टाइंग हो आए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको सेटिंग पर जाना होगा और सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर तो असा स्क्रोल कर लेना है सबसे नीचे आ जाना है इसके बाद यहां पर आपको जाना है इडिशनल सेटिंग पर इसके बाद यहां पर आपको नीचे जाना होगा backup and reset पर क्लिक करना है अगर आप backup लेना चाहते हैं तो अपने phone में backup and restore कर सकते हैं बट मैं backup नहीं लेना चाहता हूँ आप Erase all data पर क्लिक करना है और Erase all data पर क्लिक करना है फिर हाँ से आपको Erase all data क्लिक कर देना है फिर यहां से आपको Erase All Data पर किलिक कर देना है जिसे कि आपकी सारा डाटा डिलीट हो जाता है So guys Erase All Data पर किलिक कर दिया हमने और हमारा फॉन बंद होगा और इससे खुलने में 10 मिनट, 20 मिनट या जादर भी टाइम लग सकता है अगर आपके फॉन में जादर डाटा है तो इससे खुलने में और जादर टाइम लग सकता है तो इसका बेट कर लेजिए उसके बाद आपको First Time Setup कर लेना है तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आजाओगा तो वीडियो पसंद आए तो फिलिश से वीडियो को Like and Share जरूर से कर देना है तो फॉन खुलने तक बेट कर लेते हैं उसके बाद First Time Setup कर लेंगे So guys हमारा फॉन स्टार्ट हो चुका है तो यहां से हम Start पर क्लिक करना है Agree पर क्लिक करना है Agree कर देना है और Skip कर देना है Next Installing Updates हो रहा है अब आपको यहां पर Don't Copy कर देना है फिर यहां से Checking Information इसके बाद यहां से Skip कर देते हैं और यहां से Skip कर देते हैं बाद में अपनी Email ID एड़ करेंगे Accept कर देना है OK कर देना है OK कर देना है Getting Your Phone Ready तो हमारा फॉन रेडियो हो चुका है तो आपर Agree कर देते हैं इसे OK इसे Join अभी नहीं करेंगे इसे Back कर देते है Use in Next और फिर यहां से Start अब यहां से इसे Back करते हैं इदर से Back करते हैं यहां से करोगे तो Home Screen पर आ जाओगे तो यह Navigation वाला सिस्टम आपको देखा रहा है तो यहां से आप बटन लगा लेते हैं OK Start तो हमारा Phone Start हो चुका है तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो आज की इस वीडियो में इतना हैं दोस्तो मिलते एक नेक्स्ट इंटरस्टिंग वीडियो के साथ अछूआ है